सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपकी रिस्टेकिंग कापसिटी क्या है रिस्टेकिंग कापसिटी यानि कि अगर आप कहीं पैसा रख रहे हो और पैसा जीरो हो जाए तो आपको फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा डाट इस रिस्टेकिंग कापसिटी अगर अगर आप 35K है, आपकी फैमिली है, आपके ओपर डिबेंडेंट तो फिर आपकी जो रिस्टिकिंग अपसिटी है वो मीडियम हो जाती है, आप जादा रिस्क नहीं ले पाओगे, तो उस पॉइंट अफ टाइम पर उस सिटुएशन में आप मुचल फंड में इंवेस्ट कर स करते हो.